नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel exam store. Exam store channel में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड, एक नए वीडियो के साथ हम लोग वापस आ चुके हैं और इस वीडियो में बात करने वाले हैं UPSSSC PET इन अभ्यर्थियों का पीटी परीक्षा केंद्र बदला, डाउनलोड करना होगा नया एडमिट कार्ड। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डाउनलोड करना होगा नया एडमिट कार्ड। प्लीज़ एक बार अपना जो है एडमिट कार्ड जरूर चेक कर लीजिएगा। UPSSSC PET uttarpradesh अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने 15 और 16 अक्टूबर को आयोजित होने जा रही पीटी परीक्षा के एक केंद्र में बदलाव किया है और इन अभ्यर्थियों के एडमिट कार्ड भी नया जारी किया गया है। दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, ये जो खबर बिल्कुल लेटेस्ट है, आज ही के दिन पे आई हुई है। uttarpradesh अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने 15 से 16 अक्टूबर को आयोजित होने जा रही पीटी परीक्षा में एक केंद्र में बदलाव किया है। UPSSSC ने लखनऊ के परीक्षा केंद्र बालिका विद्या निकेतन इंटर कॉलेज बालाकदर रोड केसरबाग लखनऊ पर बदल दिया है। इस परीक्षा केंद्र में जिन अभ्यर्थियों को परीक्षा देनी थी, अब वे नए परीक्षा केंद्र NKM public inter college block B sector 9 Vrindavan Yojana Awas Vikas colony Lucknow में परीक्षा देंगे। जिन परीक्षार्थियों को नया परीक्षा केंद्र आवंटित किया गया है उन्हें UPSSSC dot G O V dot in पर जाकर नया जो है एडमिट कार्ड डाउनलोड करना होगा और ये एडमिट कार्ड जारी कर दिए गए हैं। आयोग ने कहा है कि संशोधित एडमिट कार्ड के साथ उसमें दिए गए परीक्षा केंद्र पते व तय तिथि पर समय पर उपस्थित होना सुनिश्चित करें। आप सभी लोगों के लिए देख सकते हैं, अभ्यर्थियों के लिए जो है लगभग 2,72,285 अभ्यर्थियों के लिए 600 बसें चलेंगी। प्रयागराज रीजन के 6 डिपो से 600 से अधिक बसों का संचालन होगा। प्रयागराज रीजन से कुल इतने अभ्यर्थी 15 शहरों में जाएंगे। सिविल लाइंस डिपो की बसें कानपुर, कौशाम्बी, वाराणसी और जौनपुर रूट पर अभ्यर्थी को सफर कराएंगी। लीडर रोड की बसें कानपुर रूट पर चलेंगी। जीरो रोड की बसें जो हैं बांदा, चित्रकूट, मिर्जापुर, प्रयाग डिपो की बसें लखनऊ, अमेठी व वाराणसी जाने वाले अभ्यर्थियों को ले जाएंगी। मिर्जापुर डिपो की बसें चंदौली, जौनपुर, कौशाम्बी, प्रतापगढ़ डिपो के चलने वाली हैं। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं टोटल जो बता दिया गया है, लाखों की संख्या में छात्र जो है ट्रेवल करने वाले हैं और सब जगह के लिए यहाँ पे देख सकते हैं हापुड़ में सभी रूटों पर अतिरिक्त बसें चलाई जाएंगी। और गाइज यहाँ पे बहुत सारे जो है आपको रूमर्स देखने को मिल सकते हैं कि बताया जा रहा है कि UPSSSC पीटी परीक्षा जो है बरसात होने की वजह से या किसी भी कारण से जो है परीक्षा स्थगित, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं यहाँ पे उसको जो है कहता हूँ कि ऐसा कुछ भी नहीं है। ठीक है, आप लोग अपना अच्छे से 100% दीजिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों, लव यू ऑल।